बच्चों, पहली इकाई में आपने क्या जाना? पहली इकाई में जाना कि व्यवसाय कहाँ से शुरू हुआ या उसका उद्गम कैसे हुआ। इसके बाद व्यवसाय होता क्या है, उसमें आने वाले जोखिम क्या है, उससे होने वाले लाभ क्या है। आइए आज हम बीएसटी की सेकेंड यूनिट स्टार्ट करेंगे, दूसरी इकाई स्टार्ट करेंगे, जिसका नाम आप बोर्ड पर देख रहे हैं, व्यावसायिक संगठनों के प्रारूप यानी फॉर्म्स ऑफ BUSINESS ORGANIZATION है। देखिए बच्चों, इस इकाई में जो है हम इन निम्न प्रारूपों के बारे में अध्ययन करेंगे। जैसे कि पहला आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, एकाकी स्वामित्व अथवा एकाकी व्यापार, इसे हम इंग्लिश में सोल प्रोपराइटरशिप कहते हैं। दूसरा है साझेदारी, इसे हम इंग्लिश में पार्टनरशिप कहते हैं। तीसरा है सहकारी समितियाँ यानी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़। इसके अलावा हम दो तीन चीज़ें इसमें और पढ़ेंगे कि ये कंपनियाँ काम किस तरह करती हैं, इनका फॉर्मेशन कैसा होता है या उद्गम कैसे होता है। ये इन प्रारूपों को जानने के बाद हम इनकी चर्चा आगे करेंगे। लेकिन इन जो प्रारूपों के बारे में मैं बता रही हूँ, हम एक-एक करके इनको डिटेल में समझेंगे कि ये होते क्या हैं, ये किस तरीके के कार्य करते हैं, इनकी विशेषताएं क्या हैं, इनके लाभ क्या हैं, इनकी हानि क्या है, और साथ-साथ क्या ये ज़रूरी है या इनके बिना भी कार्य किया जा सकता है। ये सारी चीज़ें हम एक-एक करके टॉपिक वाइज डिस्कस करेंगे। तो आज हम शुरू करेंगे सेकेंड यूनिट का पहला एकाकी स्वामित्व अथवा एकाकी व्यापार यानी सोल प्रोप्राइटरशिप। तो आइए स्टार्ट करते हैं एकाकी स्वामित्व से। बच्चों, अगर हम सबसे पहले जानें, जैसे कि इस अध्याय या इस इकाई का नाम दिया गया है कि व्यावसायिक संगठनों के प्रारूप, तो सबसे पहले हम इसके अर्थ को जानते हैं कि व्यावसायिक संगठन का प्रारूप का अर्थ क्या है। देखिए बच्चों, इसका अगर हम डायरेक्ट कनेक्शन या डायरेक्टली कनेक्ट करके देखें तो इसका अर्थ सीधा जो होता है एक ओनरशिप से होता है। ओनरशिप या हम कह सकते हैं स्वामित्व से होता है। किसी भी व्यवसाय का कोई ना कोई स्वामी होगा और ये जो स्वामी होगा, जो इसकी जो धारणा होगी वैधानिक धारणा होगी। मतलब जब भी कोई व्यवसाय का स्वामी बनता है तो वो वैधानिक रूप से घोषित कर दिया जाता है या वैधानिक रूप से घोषित होता है कि किसी भी व्यवसाय का स्वामी यह है। ठीक है, अगर हम इसको अच्छे शब्दों में कहें तो व्यावसायिक संगठन के वैधानिक स्वरूप को ही व्यावसायिक संगठन का स्वरूप कहते हैं। और अगर हम इसके लिए एक कथन देखें तो वह कथन कुछ इस प्रकार है कि व्यावसायिक संगठन का स्वरूप इसके बाहरी अस्तित्व का निर्धारण करता है तथा अन्य पक्षकार इस अस्तित्व को देखकर इसकी पहचान करते हैं।
बच्चों, जैसे कि मैंने आपको प्रारूप बताया, तो हमारा जो दूसरा टॉपिक इसी में आता है कि व्यावसायिक संगठनों के प्रारूप क्या है, जो फॉर्मेट्स ऑफ BUSINESS ORGANIZATION की बात करते हैं। अब क्या होता है कि आप जैसे कि जानते हैं, कुछ बिजनेस जो होते हैं सिंगल व्यक्ति हैंडल करता है, कुछ लोग क्या होते हैं कि पार्टनरशिप में करते हैं, दो चार लोग मिल करके क्या करते हैं, पार्टनरशिप में कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं और उसको चलाते हैं। कुछ बिजनेस कैसे क्या होते हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां क्या होती हैं, मिल करके जॉइंट वेंचर करके, मतलब इस तरह के पार्टनरशिप करके या इस तरह का जॉइंट वेंचर बनाते हैं और आगे क्या करते हैं, वो बिजनेस करते हैं या व्यवसाय करते हैं। तो अगर हम, अ, जो दी गई स्क्रीन पर फिगर देख रहे हैं उसके माध्यम से समझें तो व्यावसायिक संगठन के प्रारूप को इन तीन भागों में बांटा गया है। जैसे कि आप देख रहे हैं, निजी क्षेत्र, फिर सार्वजनिक क्षेत्र और मिश्रित क्षेत्र। पहले हम देखते हैं निजी क्षेत्र को। निजी क्षेत्र में हम देखते हैं इसे फिर से दो भागों में बांटा गया है। पहला है गैर निर्गमित क्षेत्र और दूसरा है निर्गमित क्षेत्र। जो गैर निर्गमित क्षेत्र है इसे हम इंग्लिश में कहते हैं नॉन इनकॉर्पोरेटेड क्षेत्र, और निर्गमित क्षेत्र है उसको हम इंग्लिश में कहते हैं इनकॉर्पोरेटेड क्षेत्र। हम इसके आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं गैर निर्गमित क्षेत्र में आगे क्या है। गैर निर्गमित क्षेत्र में हम आगे आते हैं तो एकल स्वामित्व दिखता है, फिर हमें संयुक्त हिंदू परिवार दिखता है, फिर इसके बाद हमें साझेदारी दिखती है यानी पार्टनरशिप की बात कर रहे हैं, और इसके बाद हमें दिखता है संयुक्त साहस यानी जॉइंट वेंचर की बात कर रहे हैं। अब यहीं पे हम आते हैं निर्गमित क्षेत्र में। निर्गमित क्षेत्र को दो भागों में हम फिर से देखते हैं, दो, अ, प्रा-, अ, उसके और अंग बनाए गए हैं। पहला हम देखते हैं कि संयुक्त पूंजी कंपनी आती है और उसके बाद आता है सहकारी उपक्रम यानी कोऑपरेटिव एंटरप्राइज। हम अब चलते हैं सार्वजनिक क्षेत्र की ओर। सार्वजनिक क्षेत्र में जैसे हम फिर से देखते हैं, इसे भी दो भागों में विभाजित किया गया है, गैर निर्गमित और निर्गमित। हम फिर से गैर निर्गमित में देखेंगे तो गैर निर्गमित में जब हम देखते हैं तो इसे, इसका पहला चरण जो होता है वो होता है संयुक्त पूंजी कंपनी और दूसरा होता है विभागीय उपक्रम यानी डिपार्टमेंटल एंटरप्राइजेस। इसके बाद अगर हम, हम फिर से निर्गमित में आएंगे यानी इनकॉर्पोरेटेड में आएंगे तो उसमें हम देखते हैं वैधानिक या सार्वजनिक, अ, पब्लिक कॉरपोरेशन। और उसके बाद हम और नीचे आते हैं तो वहाँ देखते हैं सहकारी कंपनी यानी गवर्नमेंट कंपनी। तो इस तरीके से जो चार्ट आपके स्क्रीन पर दिख रहा है यह एक व्यावसायिक संगठन के उपक्रम का जो डिस्क्रिप्शन है या किस तरीके से उपक्रम जो है या एक प्रारूप तैयार किया जाता है व्यावसायिक संगठन का, वो इसमें दर्शाया गया है।
आइए अब हम आगे बढ़ते हैं कि एकाकी स्वामित्व या एकाकी व्यापार होता क्या है, जो कि हमारा पहला टॉपिक था सोल प्रोपराइटरशिप। अगर हम इसे सामान्य और सिंपल भाषा में समझें तो यह जो व्यवसाय होता है ये विशेषतः छोटे पैमाने पर शुरू किया जाता है। इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह होती है कि इसमें कम लागत लगी होती है और इसमें वैधानिक चीज़ों को कम संलग्न किया जाता है, मतलब शासकीय जितने भी रुकावटें आती हैं उन चीज़ों को संलग्न नहीं किया जाता है, यह भी हम कह सकते हैं। इसके साथ साथ हम ये भी कह सकते हैं कि ये जो व्यापार होता है वह एक व्यक्ति के द्वारा किया जाता है। अब जब व्यापार बड़ा हो जाता है तो उनमें क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड हो जाती हैं। जब व्यापार बड़ा होगा तो उसमें पूंजी भी लगेगी, उसमें प्रबंधन की भी आवश्यकता होगी, उसमें दायित्व भी ज़्यादा होगा, साथ ही साथ उसमें सरकारी हस्तक्षेप भी होंगे। तो इन सारी जो रुकावटों की मैं बात कर रही हूँ, इन सारी रुकावटों से बचने के लिए इस सोल प्रोपराइटरशिप या एकाकी स्वामित्व या एकाकी व्यापार का जो कॉन्सेप्ट है वो सामने आया। अब एकाकी स्वामित्व को हमने समझ लिया, एकाकी स्वामित्व है क्या। अब इसके बाद समझते हैं कि इसका उद्गम कैसे हुआ, इसका ओरिजिन कैसा हुआ। देखिए, कुछ विद्वानों का कहना है कि इसका जो उद्गम है वो ग्रीक, मिस्र या रोम से हुआ है, लेकिन कुछ विद्वान यह भी कहते हैं कि इसका जो उद्गम है वो भारत में हुआ है। यह उस समय से शुरू हुआ है जब मनुष्य जो है एक परिवार के रूप में रहने लगा या परिवार बनाकर रहने लगा। जैसे कि आप जानते हैं शुरू में लोग कैसे रहते थे, पहले लोग अकेले रहते थे और साथ में उनका विकास कैसे हुआ है, बंदर से लेकर के हम मनुष्य तक का एक आपने पूरा इतिहास में पूरा देखा है कि हमारा मनुष्य का विकास कैसे हुआ है। तो उसी इतिहास को अगर हम अपने दिमाग में रखते हैं और आगे जब बढ़ते हैं तो मनुष्य पहले अकेला रहता था, लेकिन बाद में जब उसने एक फैमिली, एक परिवार के रूप में रहना शुरू किया, तब जो है वहाँ से जो एकाकी व्यवसाय है वह शुरू हुआ। अब अगर हम देखें तो डॉक्टर डब्ल्यू आर स्प्रिगल ने कहा है कि प्राचीन पारिवारिक समूह जिसमें पिता प्रायः परिवार का स्वामी की भांति कार्य करता है, लगभग आधुनिक एकाकी स्वामित्व की भांति ही था। अब अगर हम इस कॉन्सेप्ट को समझें तो कुल मिलाकर ये कॉन्सेप्ट या इसका उद्गम यही कहता है कि जो होल ऑन सोल है, मतलब इस एकाकी स्वामित्व में क्या होता है, जो पिता का रोल होता है, जो लीडर का रोल होता है कि वह अपने परिवार का पूरी अच्छी तरीके से ध्यान रहेगा, रखेगा और उसके ऊपर ही सारी दायित्व होंगे। तो उसी तरीके से इसका उद्गम हुआ सोल प्रोपराइटरशिप का। और उसका उद्गम के समय क्या हुआ कि उन्होंने एक अंकुर लिया कि मनुष्य जो है अपने परिवार को जिस तरह बनाकर आगे चल बढ़ता है, उसमें जो हेड पर्सन है मतलब एज ए फादर या पिता अपने परिवार को पूरा संभालता है, उसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड ये सोल प्रोप्राइटरशिप आया। अब सोल प्रोप्राइटरशिप का हमने जो है वो होता क्या है वो समझ लिया, उस कॉन्सेप्ट, उसका उद्गम यानी ओरिजिन क्या होता है वो समझ लिया। आइए अब हम इसकी कुछ परिभाषाओं को देखते हैं कि कुछ परिभाषाएँ क्या हैं। सर चार्ल्स डब्ल्यू गेस्टबर्ग के द्वारा दी गई एक परिभाषा हम देखते हैं। उनके अनुसार एकाकी व्यापार वह व्यापार है जो एक व्यक्ति द्वारा ही प्रारंभ किया जाता है तथा वही व्यक्ति व्यापार के कार्य संचालन एवं लाभ व हानि का पूर्ण रूप से उत्तरदायी होता है। उसी तरीके से हम प्रोफेसर हैने की अगर परिभाषा देखें तो उनके अनुसार एकाकी व्यापार व्यक्तिगत व्यापार का स्वरूप है, जिसमें एक ही व्यक्ति समस्त उत्तरदायित्व अपने ऊपर लेकर व्यापार का प्रबंध एवं संचालन करता है तथा लाभ हानि का पूर्ण भार वह स्वयं संभालता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने दो परिभाषाएँ देखी। तो अगर हम एकल स्वामित्व के अर्थ को अब इससे समझें तो यह बिल्कुल स्पष्ट होता है कि यह व्यवसाय का वह प्रारूप है जिसमें जो एक व्यक्ति होता है वो सर्वे सर्वा होता है, मतलब होल सोल होता है उसका। उसमें क्या होता है, उस व्यक्ति के पास क्या होता है, वो सारे अधिकार होते हैं कि वह अपने जो उस व्यवसाय को कब शुरू करना है, कब बंद करना है, कब कितनी पूंजी लगाना है, वह पूंजी को किस तरीके से अरेंज करना है उसमें लगाने के लिए, ये सारी चीज़ें वह अकेले ही मैनेज करता है। साथ ही साथ उस व्यवसाय से होने वाली लाभ या होने वाले हानि के लिए वह स्वयं जिम्मेदार होता है और दोनों को ही, जो दोनों का जो भार होता है वो पूर्ण रूप से वही वहन करता है। तो इस तरीके से हमने क्या किया, हमने जो है एकाकी स्वामित्व को जाना। आइए अब हम चलते हैं एकाकी स्वामित्व की विशेषताओं की ओर कि इसकी विशेषताएँ क्या हैं। जैसे कि आप इस स्क्रीन पर देख रहे हैं, एकाकी स्वामित्व की विशेषताओं में पहली विशेषताएँ हैं प्रारंभ तथा अंत करना सरल होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एकाकी स्वामित्व व्यापार में जो व्यापारी होता है वह क्या होता है, सर्वे सर्वा होता है और उसके हाथ में ही वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, वो सारी जिम्मेदारियाँ होती हैं कि वह अपने व्यापार को कब प्रारंभ करना चाहता है या उसका अंत कब करना चाहता है। अगर हम इनमें कुछ उदाहरण देखें कि ये किस तरीके के हो सकते हैं एकाकी स्वामित्व? तो बड़े देखिए, मैंने जैसे कि आपको बताया था कि एकाकी स्वामित्व व्यापार जो होता है बड़े छोटे लेवल पे स्टार्ट होता है, तो हमें, हम इनको जान सकते हैं जो फुटकर विक्रेता होते हैं वो भी एक एकाकी स्वामित्व व्यापारी होते हैं, जो बढ़ई है, जो पंसारी की दुकान चलाता है, जो मोची है, नाई है, धोबी है, सफाई कर्मी है, जिन्होंने अपना व्यवसाय स्वयं प्रारंभ किया है, ये सभी लोग जो क्या है, ये एकाकी स्वामित्व व्यवसायी कहलाते हैं। और यह इन पर निर्भर करता है कि यह अपने व्यवसाय को कब प्रारंभ करना चाहते हैं और कब अंत करना चाहते हैं, क्योंकि क्या होता है, इनका खुद का नियंत्रण होता है इनके व्यवसाय पर। ये इनको पूंजी भी खुद ही लगाएंगे, ठीक है, ये लाभ हानि भी खुद ही वहन करेंगे, सारे दायित्व इनके होंगे, साथ ही साथ वह निर्णय भी इनका होगा कि किसी भी व्यवसाय जो वो स्टार्ट करना चाहते हैं या प्रारंभ करना चाहते हैं, वह व्यवसाय वो कब प्रारंभ करेंगे और उसका अंत कब करेंगे। हम दूसरी विशेषता की ओर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं दूसरी विशेषता क्या है। दूसरी विशेषता कहती है कि व्यक्तिगत स्वामित्व। यह तो इसके शब्द से ही स्पष्ट है कि व्यक्ति जो होता है वह जो होता है वो हर चीज़ के लिए जिम्मेदार होता है, उत्तरदायी तो होता है, तब वो उसका एकाकी स्वामित्व होता है उसके व्यापार पर, क्योंकि हर डिसीज़न या हर निर्णय जो लिया जाता है वह उसके द्वारा स्वयं लिया जाता है और हर लाभ हानि के लिए और हर कर्तव्य के लिए, हर दायित्व के लिए वह जिम्मेदार होता है, अर्थात वह अपने व्यापार के लिए सर्वे सर्वा होता है। तो इससे इस कथन यानी दूसरी विशेषता की भी पुष्टि होती है कि यह एक व्यक्तिगत स्वामित्व की ओर बताता है कि इसकी दूसरी विशेषता ये है। तीसरी विशेषता कहती है एकाकी प्रबंध। बिल्कुल, जब वह व्यक्ति अकेला काम कर रहा है तो जो व्यवसायी है उसका प्रबंध भी एकाकी ही होगा। मतलब पूंजी कब लगानी है, पूंजी कितनी लगानी है, पूंजी का अरेंजमेंट कहाँ करना है, अपने जो उपभोक्ता हैं उनसे किस तरीके से कॉन्टैक्ट्स बनाने हैं, फिर रेवेन्यू कैसे जनरेट करनी है, अर्थात जो धन अर्जन कैसे करना है, अर्जित धन को फिर से निवेश कहाँ करना है, इससे रिलेटेड सारी चीज़ें और कार्य किस तरीके से होना चाहिए, कितने समय में समाप्त होना चाहिए, जितने भी ये बिंदु हैं व्यवसाय से रिलेटेड, वह उसका प्रबंधन स्वयं करता है क्योंकि वह एकाकी व्यवसाय चलाता है। हम चौथी विशेषता की ओर आगे बढ़ेंगे और देखते हैं चौथी विशेषता क्या है। चौथी विशेषता है पूंजी का एकाधिपत्य, यानी इसमें क्या होता है, पूंजी के विनियोग का दायित्व जो होता है वो पूरी तरह से उस व्यापारी पर पड़ता है। क्यों? क्योंकि वह उस पर ही निर्भर करता है। जैसे मैंने आपको बताया कि अगर उसे पूंजी लगानी है तो कितनी लगानी है। अब पूंजी नहीं है तो वो अरेंज कहाँ से करेगा, वह ऋण कहाँ से लेगा, कितना लेगा, किस ब्याज दर पर लेगा, वो सारी चीज़ें, वो सारे दायित्व, वो सारे निर्णय जो होते हैं वो जो पूरी तरीके से एकाकी स्वामित्व वाले व्यवसाय पर निर्भर करते हैं। हम अगले विशेषता की ओर बढ़ते हैं। अगली विशेषता कहती है कि सीमित कार्यक्षेत्र। देखिए, हर व्यक्ति का जो कौशल होता है वो सीमित होता है, ठीक है। अब क्योंकि हम बात कर रहे हैं सोल प्रोपराइटरशिप की, मतलब एकाकी स्वामित्व की। अब उस जब व्यक्ति एक ही काम कर रहा है तो उसमें कोई एक ही कौशल होगा, ठीक है। अब मान लीजिए कोई बढ़ई का काम करता है तो उसमें वही कौशल है, वो और तो कुछ उस समय एट ए टाइम उस व्यवसाय में तो और कुछ ऐड नहीं कर सकता। अब कोई मोची का काम कर रहा है तो वो उसमें और कुछ तो ऐड नहीं कर सकता, तो उसका जो कार्यक्षेत्र होता है वो एकदम लिमिटेड होता है, मतलब एक निश्चित होता है, वो अपने कार्यक्षेत्र से आगे नहीं बढ़ सकता। तो वही है, उनके जो कार्यक्षेत्र होते हैं वो सीमित होते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं अगली विशेषता की ओर, जो है वैधानिक औपचारिकताओं से मुक्ति। वैधानिक औपचारिकताओं से मुक्ति, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि ये बहुत ही छोटे स्तर पर यह व्यापार शुरू किए जाते हैं, तो इसमें जितने भी सरकारी नियम होते हैं, ठीक है, और जितने भी रजिस्ट्रेशन वगैरह जो कराना पड़ता है या फिर शासकीय कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है, कुछ अनुबंध करने पड़ते हैं, कहीं कुछ फॉर्म्स फिलअप करने पड़ते हैं, ऐसा कुछ भी इस तरीके के व्यवसाय में नहीं करना पड़ता है। हम आगे बढ़ते हैं और इसकी आठवीं विशेषता की ओर चलते हैं। आठवीं विशेषता कहती है व्यवसाय से पृथक अस्तित्व नहीं। अब देखिए, जो व्यापारी है वह स्वयं मालिक भी होता है, संचालक भी होता है, नियंत्रणकर्ता भी होता है, साथ ही साथ वह प्रबंधक भी होता है, ठीक है। तो उसका जो अस्तित्व होता है व्यवसाय से पृथक नहीं होता। इन केस मान लीजिए उस व्यवसायी का किसी न किसी तरीके से, मान लीजिए वो दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है तो वह आगे व्यवसाय नहीं कर पा रहा है, या उसकी मृत्यु हो जाती है, या वह असक्षम हो जाता है उस व्यवसाय को आगे बढ़ाने में, तो इस स्थिति में क्या हो जाएगा, उस व्यवसाय का अंत हो जाएगा अगर उसके पास कोई दूसरा हेल्पिंग हैंड्स या उसका उत्तराधिकारी नहीं होगा। तो हम आगे बढ़ते हैं और नौवीं विशेषता को देखते हैं कि नौवीं विशेषता क्या है। नौवीं विशेषता कहती है कि व्यवसाय के चयन की स्वतंत्रता।
अब इसमें प्रत्येक व्यवसायी को अपने कौशल के अनुसार, अपने पास उपस्थित पूंजी के अनुसार और अपने विवेक के अनुसार अपने व्यवसाय को चुनने की पूर्ण स्वतंत्रता होती है। तो बच्चों, इस तरीके से हमने जो है एकाकी स्वामित्व व्यवसाय के बारे में जाना, उसके कॉन्सेप्ट को समझा, उनकी परिभाषाएँ देखी, उनके अर्थ को जाना और साथ ही साथ उनकी विशेषताओं को समझा। आइए हम देखते हैं कि सर प्रोफेसर थॉमस ने क्या कहा है एकाकी स्वामित्व के बारे में। उन्होंने कहा है कि ऐसे व्यापार जहां बिक्री का क्षेत्र सीमित हो, मांग नियमित हो तथा कम पूंजी की आवश्यकता हो, जहां प्रतियोगिता ना हो तथा परस्पर संपर्क की आवश्यकता हो, जहां अधिक जोखिम ना हो, एकल व्यापार के लिए पूर्ण संभावना होती है। अगर इस परिभाषा को हम स्पष्ट रूप से समझें तो प्रोफेसर थॉमस कहना चाहते हैं कि एकल व्यापार की संभावनाएं कहाँ-कहाँ हैं। पहली बात, ये जो व्यवसाय होता है बहुत छोटे लेवल पे स्टार्ट होता है, यहाँ पूंजी की बहुत कम आवश्यकता होती है, यहाँ जो कंपटीशन होता है वो बिल्कुल नहीं के बराबर होता है। दूसरी चीज़, यहाँ मांग जो होती है नियमित होती है तथा बिक्री का जो क्षेत्र होता है वो सीमित होता है। साथ ही साथ यहाँ जोखिम भी कम होता है और अपने कस्टमर्स या उपभोक्ता के साथ अगर व्यवहार बनाना है तो वो व्यवसायी को स्वयं करना होता है। तो इस स्थिति में एकल व्यवसाय करना उपयुक्त होता है। तो बच्चों, इस तरीके से एकल व्यवसाय को हमने अच्छी तरीके से जाना। आइए अब हम बढ़ते हैं एकल व्यवसाय की और भी कई चीज़ों को समझते हैं कि एकल व्यवसाय में और भी क्या-क्या चीज़ें संलग्न होती हैं।